नमस्कार, आप देख रहे हैं दी कंटाप, मैं हूं प्रफुल्ल। आज संसद में शीतकालीन सत्र की पहला दिन है। शीतकालीन सत्र यानी मानसून सेशन की शुरुआत होने वाली है और उससे पहले हमारे प्रधान सेवक ने Media को संबोधित किया। Media से बात करते हुए कई पहलुओं पे उन्होंने चर्चा किया और बात कही कि संसद की गरिमा का ख्याल रखा जाए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह भी कहा कि हम सारे विषयों पे यानी सभी विषयों पे विस्तार से चर्चा करने के लिए तैयार हैं, लेकिन चर्चा शांतिपूर्ण तरीके से होना चाहिए, क्योंकि अब देखा जाए तो किसान आंदोलन जिसमें कहा जा रहा था कि तीनों कृषि कानूनों को लेकर संसद में हंगामा हो सकते हैं, उसके बाद बेरोजगारी की समस्या थी और कोविड के बाद में यानी सेकेंड वेव के बाद में ये पहला ऐसा सत्र है जहां पे कोरोना महामारी से जुड़े तमाम मुद्दों पे चर्चा होगी। और एक और अब नई मुद्दे आ गए हैं सामने, वो है पेपर लीक होना और यूपी टेट का एग्जाम रद्द होना। तो इन तमाम समस्याओं पे, तमाम विषयों पे शीतकालीन सत्र के दौरान चर्चा होने की संभावना है। लेकिन उससे पहले हमारे प्रधान सेवक ने Media को संबोधित करते हुए क्या-क्या कहा, उन बिंदुओं पे आपको, उन बिंदुओं से आपको मुखातिब कराते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने पहले कहा कि हमने देखा कि पिछले दिन यानी संविधान दिवस के एक नए संकल्प के साथ संविधान की आत्मा को चरितार्थ करने के लिए सभी के दायित्व के संबंध यानी पूरे देश ने एक संकल्प लिया है कि संविधान की जो आत्मा है, जो उसकी एक कह सकते हैं प्रियम्बल होता है, उसको चरितार्थ करना है, यानी उसको सत्य करना है, उस राह पे चलने की उन्होंने अपील कहा। उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं आशा करता हूं कि संसदीय जो सत्र है यानी संसद में जो भी बहस होंगे वो शांतिपूर्ण तरीके से होंगे और संसद को कैसे चलाना है, क्या करना है, उसमें ये नहीं होना चाहिए कि हम कितने देर किसी चीज़ पे बहस कर रहे हैं या कितना काम करते हैं, बल्कि बहस हमारा ये होना चाहिए, प्रमुख मुद्दा ये होना चाहिए कि संसद की गरिमा का ख्याल रखते हुए हम किसी भी मुद्दे पे, किसी भी विषय पे चर्चा कैसे कर रहे हैं, हंगामा नहीं होना चाहिए। ये रहा। उसके बाद उन्होंने लिखा, कहा कि सरकार के खिलाफ या उनके नीतियों के खिलाफ आवाज़ प्रखर होनी चाहिए वो, लेकिन संसद की गरिमा में रहनी चाहिए। आप सरकार का विरोध करें, सरकारी गलत नीतियां हैं उसका विरोध करें, लेकिन गरिमा में रह के, यानी संसद की जो एक कार्य प्रणाली है या संसद की जो गरिमा है उसको बनाए रखें। उसके बाद उन्होंने कहा कि कोविड के नए वेरिएंट यानी माइक्रो कोविड कहा जा रहा है कि ये नया वेरिएंट है जो सबसे ज़्यादा खतरनाक है, इस पे भी बहस बात होगी, इस पे भी चर्चा की जाएगी। उसके बाद कल हमने एक ट्वीट देखा, उसमें लिखा गया था कि जब आप सेंट्रल विस्टा के लिए 1600 करोड़ या उससे ज़्यादा का खर्च कर सकते हैं, 2000 करोड़ खर्च कर सकते हैं, लेकिन वहीं कोविड के दौरान मरे यानी मृतकों को 4 लाख रुपया देने से आप इनकार करें, तो शायद ये भी एक मुद्दा हो सकता है संसदीय ये सत्र में। तो इन तमाम पहलुओं पे उन्होंने आज Media से बात करते हुए इन तमाम पहलुओं को उजागर किया और कहा।
और भी और भी बिंदुओं पे मैं आप से आपको अपडेट कराता हूं। जैसे संसद की कार्रवाई से पहले कांग्रेस ने विपक्षी दलों के साथ बैठक भी बुलाई। उससे पहले कल आपने देखा था कि कल भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने और अध्यक्ष और गृह मंत्री अमित शाह ने भी अपने दलों के, यानी जो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, मंत्री हैं और सांसद हैं, उनकी बैठक बुलाई गई थी। और आज वहीं संसद की बैठक से पहले कांग्रेस ने टीएमसी हो या बाकी और भी लोगों को न्योता दिया, बुलाया, लेकिन टीएमसी उस उसमें शामिल नहीं हुई, यानी टीएमसी जो बैठक हुई थी उसमें शामिल नहीं हुई। उसके बाद कांग्रेस सांसद मनीष तिवारी कार्रवाई से पहले ही स्थगन प्रस्ताव नोटिस दिया है, यानी कार्रवाई होने से पहले ये तमाम मुद्दे हैं। और उसके बाद आते हैं कृषि कानूनों की बात कर रहे हैं तो नरेंद्र तोमर जो कृषि मंत्री हैं, यानी नरेंद्र सिंह तोमर वो कृषि मंत्री हैं, वो आज तीनों कृषि कानूनों के बिल वापसी पे एक प्रस्ताव पेश करेंगे। और प्रस्ताव की प्रक्रिया आपको पता होगा कि तीन स्टेप से गुजरना पड़ता है। उसके बाद फिर उस बिल पे एक प्रधान महामहिम यानी राष्ट्रपति की मोहर लगता है, यानी साइन होता है, उसके बाद वो बिल पास हो जाता है। तो खैर ये पहला दिन है और पहले दिन इन तमाम कृषि कानूनों के वापसी पे भी प्रस्ताव पेश किया जाएगा। और इस सत्र में लगभग लगभग तीस नए विधेयक या बिल पेश किए जाएंगे भारतीय जनता पार्टी की सरकार की तरफ से, यानी एनडीए की सरकार तीस नए बिल यानी विधेयक पेश करेगी और कितने पास होंगे वो बात की बात है, उस पर भी हम चर्चा करेंगे आगे। इसके अलावा शीतकालीन सत्र के दौरान पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल यानी 2019 पर संसद की ज्वाइंट कमेटी की रिपोर्ट भी सदन में पेश की जाएगी, सदन के टेबल पर रखी जाएगी। ये तमाम आज के पहलू हैं और अभी शीतकालीन सत्र की आज से शुरुआत हो रही है और शुरुआत से पहले ये मुद्दे हैं जो आपसे और हमसे जुड़े हुए हैं। और उसके बाद में आप थोड़ा सा और विस्तार से बता दूं, संसद की शीतकालीन सत्र आज से शुरू हो रही है, तेईस दिसंबर तक चलेगा, यानी उनतीस नवंबर से शुरू होते हुए तेईस दिसंबर तक ही चलेगा। और इस दौरान उन्नीस दिन लगभग काम किए जाएंगे, उन्नीस दिन का होगा। करीब तीस बिल संसद में पेश किए जाएंगे, जिसमें कृषि कानून वापसी संबंधी बिल होगा, कृषि कानून निरसन विधेयक 2021 बिल होगा। उसके बाद लोकसभा में विचार किए जाएंगे और फिर पारित करने के लिए सूचीबद्ध तरीके से ये सब बिल लाए जाएंगे। फिर लोकसभा में विधेयक पारित होने से के बाद संसद के उच्च सदन में लाया जाएगा, यानी आपको लोअर हाउस, अपर हाउस ये आपने जानते हैं, इन तमाम प्रस्ताव यानी प्रक्रियाओं से गुजरते हुए उसके बाद कोई भी बिल निरस्त किया जाता है। और उसके बाद और भी बता दें कि शीतकालीन सत्र के दौरान नरेंद्र मोदी मौजूद नहीं थे। जैसे इस बैठक में अभी जो शीतकालीन सत्र शुरू होने से पहले जो सर्वदलीय दल की बैठक बुलाई गई थी उसमें प्रधान सेवक हमारे मौजूद नहीं थे। रक्षा मंत्री और लोकसभा के उप सेना उपनेता राजनाथ सिंह ने सदन के सदन में सार्थक कागजात और सुचारू संचालन के लिए सभी दलों से सहयोग की मांग की। यानी सभी जो विपक्षी दल हैं उनकी बैठक बुलाई गई और बैठक में ये कहा गया कि आप लोग सहयोग करें, चर्चा विस्तार से की जाएगी हर मुद्दों पे। तो खैर हमारी नज़र बनी हुई है कि शीतकालीन सत्र के दौरान कौन कौन से मुद्दों पे बहस हो रही है, कौन कौन से बिल नए पास किए जाएंगे, कौन कौन से बिल निरस्त किए जाएंगे। तो इन तमाम अपडेट के साथ हम आपको आपके सामने हम आते रहेंगे और संसद की जो शीतकालीन सत्र है उसे आपको अपडेट अवगत कराते रहेंगे। तब तक हमारे साथ बने रहिए। हमारे चैनल को अगर देख रहे हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो बेल आइकन दबाइए, अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर कीजिएगा।